जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। भाई, केरल स्टोरी के बारे में बातें काफ़ी लंबे समय से चल रही हैं। इस मूवी को रिलीज़ हुए कुछ ही दिनों में एक महीना हो जाएगा। मूवी करीब करीब 2.25 करोड़ के आसपास का कलेक्शन अचीव भी करने वाली है, सिर्फ इंडिया में, फॉरेन के कलेक्शन की तो हम लोग बात भी नहीं कर रहे। लेकिन इतना बड़ा कलेक्शन कर लेने के बावजूद भी बॉलीवुड में एक चुप्पी पसरी हुई है, एक सन्नाटा पसरा हुआ है। ऐसा लग रहा है कि उनके लिए तो ये मूवी आई ही नहीं है। खैर, मेरा तो बस इतना ही कहना है कि आप उन सभी एक्टर्स को याद रखिएगा जिन लोगों ने इस मूवी की कहानी के ऊपर चुप्पी बरती हुई है, इतना कलेक्शन करने के बावजूद भी। हालांकि अब कुछ लोगों ने सामने आकर बोलना शुरू किया है, लेकिन उसके बावजूद भी मुझे नहीं लगता कि वो उतने सही तरीके से बोल रहे हैं। हालांकि अभी कुछ दिनों पहले रामगोपाल वर्मा ने बॉलीवुड के सन्नाटे को मौत के बाद मातम से कंपेयर कर दिया था और अब नवाजुद्दीन सिद्दीकी का भी बयान निकल कर सामने आया है। लेकिन उसके बावजूद भी मूवी अपनी जगह पर काफ़ी अच्छा कलेक्शन कर रही है। देखिए, कलेक्शन का मतलब सीधा सीधा पैसा होता है और अगर हम पैसे की ही बात कर रहे हैं तो अमेरिका की ग्रेट इकोनॉमी, जिसको कि हम लोग ग्रेट इकोनॉमी ही कहते हैं, वो क्रैश होने वाली है। दरअसल अमेरिका दिवालिया घोषित हो सकता है, उसकी हालत पाकिस्तान जैसी हो सकती है और इसके बारे में डिटेल में मैंने अपने इस वीडियो में बताया है। डिस्क्रिप्शन में लिंक भी है, आई बटन पे भी लिंक है, आप ज़रूर जाकर इस वीडियो को देखें और अगर अच्छा लगे तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लोगों के बीच में शेयर भी करें। अब अगर हम बात करें नवाजुद्दीन सिद्दीकी के ही बयान की, तो देखिए, सुदीप्तो सेन के निर्देशन में बनी फिल्म the Kerala story सिनेमाघरों में धुआंधार कमाई कर रही है। वहीं कुछ जगहों पर फिल्म को विवादों के चलते बैन भी झेलना पड़ रहा है। अनुराग कश्यप ने हाल ही में फिल्म को लेकर सपोर्ट करते हुए ट्वीट किया और अब नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने बैन को लेकर अपना रिएक्शन दिया है। दरअसल नवाजुद्दीन सिद्दीकी ने हाल ही में अनुराग कश्यप के बाद इस मूवी के ऊपर अपनी बात रखी। अनुराग कश्यप ने फिल्म पर बैन के खिलाफ ट्वीट करते हुए लिखा था कि आप फिल्म से सहमत हो या ना हो, ये प्रोपेगेंडा हो या काउंटर प्रोपेगेंडा हो, आपत्तिजनक हो या नहीं, इस पर बैन लगाना हर तरीके से गलत है। वहीं अब नवाजुद्दीन को अनुराग कश्यप के इस ट्वीट के बारे में बताया गया तो एक्टर फिल्म मेकर से सहमत नजर आए। उन्होंने एक न्यूज़ पोर्टल से बातचीत करते हुए कहा कि कोई भी फिल्म या कोई भी नॉवल जो किसी को हर्ट करे वो गलत है। उन्होंने कहा कि हम फिल्में ऑडियंस या उनकी भावनाओं को हर्ट करने के ख्याल से कभी नहीं बनाते। उन्होंने साथ ही कहा कि फिल्में लोगों में सामाजिक एकता और प्यार को बढ़ावा देने वाली होती हैं। उन्होंने कहा कि ये हमारी जिम्मेदारी है कि हम इसे बढ़ाएं। साथ ही साथ उन्होंने कहा कि अगर किसी फिल्म में लोगों के सामाजिक सौहार्द को बिगाड़ने की क्षमता हो तो ये बहुत गलत है। उन्होंने कहा कि हमें इस दुनिया को जोड़ने का काम करना है। सुदीप्तो सेन के निर्देशन में बनी फिल्म the Kerala story सिनेमाघरों में धुआंधार कमाई कर रही है। पश्चिम बंगाल सरकार द्वारा इस फिल्म पर लगाए गए बैन के बाद पिछले दिनों सुप्रीम कोर्ट ने इसे हटाने का आदेश दिया। हालांकि कई सिनेमाघर अभी भी इस फिल्म को दिखाने से हिचक रहे हैं। केरल में भी इस फिल्म को लेकर विरोध जैसा माहौल बना ही हुआ है, क्योंकि इसे काफ़ी कम जगहों पर रिलीज किया गया था। फिल्म को लेकर जो माहौल बना था उसे देखकर लोग भी कम ही निकल रहे थे। ट्रेलर रिलीज के साथ ही विवादों से घिरी इस फिल्म के रिलीज के साथ ही पश्चिम बंगाल में भी इसके ऊपर बैन लगा दिया गया था। कोर्ट के आदेश के बाद में फाइनली फिल्म को एक सिंगल स्क्रीन थिएटर में रिलीज किया गया और इसे ऑडियंस का वहां पर भी एक अच्छा खासा रिस्पांस मिलना शुरू हो गया। ऐसे में अगर हम बात को आगे बढ़ाते हुए अगर बात करें इस मूवी के कलेक्शन की, जो कि अब काफ़ी अच्छे स्टेज को अचीव करने के बाद अब डाउनफॉल की तरफ जा चुका है, तब आपको भी समझ में आएगा कि भाई आखिर इस मूवी ने वाकई में कुछ ऐसा चमत्कार किया है जो कि बॉलीवुड की अच्छी अच्छी बड़ी बड़ी दिग्गज फिल्में भी नहीं कर पाती।
अगर हम लोग इसके कलेक्शन की बात करें जो कि बुधवार का निकल कर सामने आया है, तो अभी भी हम तीसरे बुधवार की बात कर रहे हैं, याद रखिएगा पहले बुधवार की नहीं, क्योंकि बॉलीवुड की बड़ी बड़ी फिल्में पहले बुधवार को ही इतना कलेक्शन निकालती हैं। इस मूवी का तीसरे बुधवार का जो कलेक्शन निकल कर आया है वो करीब 3.25 करोड़ का है और जो इसका कल का कलेक्शन बताया जा रहा है वो भी लगभग लगभग इतना ही बताया जा रहा है, मतलब 3 करोड़ 40 लाख के आसपास बताया जा रहा है। हालांकि अब इसका जो कलेक्शन है वो नीचे की तरफ ही जा रहा है और इसका कुल जमा कलेक्शन जो है अब ये जो दिखा रहे हैं 213 करोड़ रुपए, इससे थोड़ा सा कम ही है। ये अभी 4 करोड़ इसमें से आप कम कर लें, करीब 209 से 210 करोड़ के आसपास का कलेक्शन है। ये अर्ली एस्टिमेट्स आज के जोड़कर ये लोग कलेक्शन बता रहे हैं। तो मतलब 210 करोड़ रुपए तो ये मूवी ऑलरेडी कमा चुकी है और ऐसे में अभी भी बॉलीवुड में जो सन्नाटा पसरा है उसे देखकर आप खुद भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आखिर ये लोग किस चीज़ को सपोर्ट करने के लिए इतने आतुर दिखाई दे रहे हैं। अब देखिए, जो भी हो, मूवी तो मूवी होती है, एंटरटेनमेंट का एक साधन होती है और यदि आप उसको सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो फिर आप खुद ही जानते हैं कि आप क्या कर रहे हैं, वो भी तब जब पब्लिक उसको बिल्कुल अनबायस तरीके से फुल सपोर्ट दे रही है। मैं दरअसल इस बात का जिक्र बार बार इसलिए भी कर रहा हूं क्योंकि सेम यही सिनेरियो कश्मीर फाइल्स के टाइम पर भी देखने के लिए मिला था। और देखिए, मैं तो सीधा सीधा कहीं ना कहीं ये भी कहूँगा कि बॉलीवुड इस बात को हजम नहीं कर पा रहा है कि ये जो छोटे बजट की फिल्में आ रही हैं, फिर चाहे वो केरला स्टोरी हो, कश्मीर फाइल्स हो, कार्तिकेय 2 हो, कांतारा हो, ये मूवीज इतना कम बजट के बावजूद भी सिर्फ और सिर्फ अपने कंटेंट के दम पर आखिर इतनी करोड़ों में कमाई कैसे कर लेती हैं। कार्तिकेय 2 के एक्टर ने तो अगली मूवी सुभाष चंद्र बोस की कहानी के ऊपर भी घोषित कर दी। तो ऐसे में बॉलीवुड शायद इन जो नेशनलिस्ट टॉपिक हैं या वो टॉपिक जो कि आज की तारीख में पब्लिक देखना चाहती है, उनको शायद पकड़ नहीं पा रहा है। आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे से फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।